हमारा तेजस्वी जो है पांडव है।
अच्छा,
जीत उसी का होगा। जितना जिसको जोर लगाना है लगा ले, और बड़बोली बोलने वाले जितना नेता हैं वो आगे Jehanabad में आजमा ले।
नमस्कार, आप LiveCities देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं वसीम खान। दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव तारीखों का ऐलान हो गया है और अब सिंबल भी मिलने लगे हैं। हमारे साथ Surendra Yadav हैं, राजद के कद्दावर नेता हैं। एक तरफ Jehanabad से चुनाव लड़ेंगे ये दावा है, दूसरे तरफ चेहरे पर मुस्कान। बात कर लेते हैं Surendra Yadav जी, पिछले बार भी आप Jehanabad सीट से ही चुनाव लड़े थे, बहुत कम मार्जिन रहा हार जीत का। खैर, सिंबल मिल गया, आशीर्वाद मिल गया राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का।
हाँ, लालू प्रसाद जी का आशीर्वाद मिल गया, राजमाता राबड़ी देवी का आशीर्वाद आशीर्वाद मिल गया है।
सिंबल मिला या नहीं?
देखिए, ये सब बतावल जाता है क्या कि दिखावल जाता है? ये बताया नहीं जाता, दिखाया नहीं जाता, क्योंकि ये गुप्त रहता है और ये इलेक्शन कमीशन से अलाउट होता है सिंबल, तो उसको मीडिया में प्रकाशित नहीं किया जाता है।
पिछले बार का अगर चुनावी समीकरण देखें Surendra Yadav जी, काफ़ी आप सक्रिय भी रहे और कम मार्जिन से जीत हार हुआ। इस बार क्या लग रहा है, नीतीश कुमार भी साथ नहीं है, समीकरण साथ बैठेगा?
देखिए, जब महाभारत हुआ था इसी हिंदुस्तान के धरती पर, तो पांडवों के साथ बहुत कम लोग थे, इन्हीं गिनी उंगली पर गिनाने वाले, और कौरव के साथ पूरा दुनिया में जितने लोग थे सारे लोग थे, पर जीत पांडव को हुआ। हमारा तेजस्वी जो है पांडव है।
अच्छा,
जीत उसी का होगा, पक्का मान लीजिए। जितना जिसको जोर लगाना है लगा ले, और बड़बोली बोलने वाले जितना नेता हैं वो आगे Jehanabad में आजमा ले।
आप तैयार हैं?
हाँ, तैयार है, सौ में सौ।
कमर कस चुके हैं,
कमर कस चुके हैं, हम हटने वाले नहीं हैं। हम जब बोलते हैं वही करते भी हैं।
पर नारा लग रहा है चार सौ के पार।
अरे भाई, चार सौ के पार लग रहा है तो बेरोजगार को रोजगार दे रहा है क्या ही चार सौ पार वाले? किसान को मजदूरी सही दे रहा है क्या? उसको मिल रहा है क्या उसका फसल का? किसान को गोली मारने के लिए कह रहा है, बेरोजगार रोड पर भटक रहा है। मोदी जी कह रहे हैं कि चाय के दुकान पर हम बेच के शुरू किए थे अपना कारोबार और वहीं से हम आगे बढ़े। आपको चाय की दुकान कहीं मिला है क्या? मोदी जी हमारे गार्जियन हैं, उनको बहुत सम्मान, इज्जत और प्रतिष्ठा देते हैं, पर दुकानवा हमको नहीं मिल रहा। हमको एक प्याली चाय पिए के मन था उस दुकानवा पर बैठ के, पर नहीं मिल रहा है। तो किसान को न्याय मिल ही नहीं रहा है, छात्र को न्याय मिल ही रहा है, बेरोजगार को न्याय मिल ही नहीं रहा है, टीचर को न्याय मिल ही रहा है, तो किसको न्याय मिल रहा है?
पहले नीतीश कुमार आप लोग के साथ थे, महागठबंधन की सरकार चल रही थी, बाखूबी आप मंत्री भी थे। इस वक्त नीतीश कुमार एन डी ए के हिस्सा हैं, क्या लग रहा है, थोड़ा परेशानी बढ़ी है आप लोगों की या फिर तैयार हैं हर परिस्थितियों के लिए?
देखिए, कोई परेशानी नहीं बढ़ा है, परेशानी उन लोग को बढ़ गया है। हम लोग परेशानी नहीं रहते हैं, हम लोग साफ सुथरा छवि वाले लोग हैं, राजनीति करना है और हमारा वोट गांव में है।
हमारा वोट गांव में है और गांव में जो है एकदम सुरक्षित वोट है, सुरक्षित वोट है।
हम्म अच्छा, हम्म
अब जैसे औरंगाबाद से लड़ेगा भाई कुशवाहा, कोई माइक लाल इसको हरा लेगा क्या?
हम्म हम्म
सरबजीत लड़ेगा आपका गया से, कोई हरा लेगा क्या? Surendra Yadav लड़ेगा Jehanabad से, कोई हरा लेगा क्या?
ये तो दावा है आप।
दावा नहीं, हरा नहीं सकता है। बोल दिए तो बोल दिए, वापस नहीं लेंगे, कोई ना हारने जा रहा है सब।
हम्म पूरी तैयारी चारों खेमे कर चुके हैं आप लोग।
वो तो आशीर्वाद मिल गया, वही तैयारी है।
हम्म
हाँ, तो नेता के मिल गया, तेजस्वी बाबू का, लालू यादव का, राजमाता राबड़ी देवी का और इंडिया पार्टी का, तो वही तैयारी है। और तो अलग से कोई इसमें तैयारी होता है।
सबसे बड़ा सवाल एन डी ए के नेता आप लोगों पर उठा रहे हैं, कह रहे हैं जिनके मुखिया ही भ्रष्टाचारी हों उनके नेता का क्या कहना और कैसे जनता उन्हें आशीर्वाद देगी, हार तो आप लोगों का तय है।
दूध के धोवल के सामने आके बोले, जो दूध के धोवल है वो सामने आके बोले, चाहे कोई रहे देश के सबसे जितना बड़ा नेता हो, हम साबित कर देंगे कि तुमसे बड़ा करप्ट और भ्रष्ट कोई नहीं है।
हम्म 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 खुले मन से कह रहे हैं, केंद्रीय गृह मंत्री कह रहे हैं, देश के प्रधानमंत्री कह रहे हैं, और और हम्म हम्म
हम नहीं सुने हैं, हम नहीं सुने हैं, ना हम देखे हैं। जिस दिन सुन लेंगे, देख लेंगे तो उनको भी जवाब दे देंगे।
हम्म भ्रष्टाचारी तो कहते हैं ना भाई आप लोगों को।
हम नहीं सुने हैं ना देखे हैं, जिस दिन सुन लेंगे उसको हम मुँह पर जवाब दे देंगे, मुँह पर बोल देंगे।
हम्म क्या क्या जवाब क्या देंगे?
जब वो बोलेगा तो उसका जवाब उसी समय देंगे, पहले बोल के तो देखे।
हम्म अच्छा, एक सवाल उठता है कि Jehanabad सीट में लगभग नौ सौ वोटों के मार्जिन से पिछले बार आपकी हार सुनिश्चित हुई थी।
बिल्कुल।
ऐसे में कहा जा रहा है कि भीतर खेमे कुछ ठीक ठाक नहीं चलता है, राजद के जो उम्मीदवार चुनावी मैदान में होते हैं राजद के कार्यकर्ता पूरी तरीके से समर्थन नहीं करते, क्या सच में ऐसा होता है?
देखिए, जब हम काउंटिंग में थे ही नहीं,
हम्म
एक सौ तीन डिग्री बुखार था, तो हम काउंटिंग में थे ही नहीं, तो हम दूसरे पर क्यों आरोप प्रत्यारोप लगावें, अच्छा नहीं रहेगा।
हम्म हम्म आप गार्जियन मानते हैं नीतीश कुमार को?
हाँ बिल्कुल मानते हैं, क्यों नहीं मानेंगे, बिल्कुल मानते हैं।
Jehanabad सीट उन्हीं के पल्ले गई है, गार्जियन के उम्मीदवार से टकराना होगा।
तो टकराए कहाँ बात है, तो राजनीति है, हर आदमी अपना अपना प्रत्याशी के वहाँ उतारेगा ना।
हम्म तो नीतीश कुमार का तो आशीर्वाद नहीं रहेगा Surendra Yadav पर? कह रहे थे आपके उनका आशीर्वाद रहता है, कई पत्रकारों को आपने कहा।
देखिए, गार्जियन के रूप में रहता है ना, तो गार्जियन क्या बोल दिया कि आशीर्वाद नहीं है Surendra Yadav पर, उनको इंटरव्यू ले लीजिए।
हम्म हम्म नहीं, अब ज़्यादा ज़्यादा आशीर्वाद तो अपने कैंडिडेट को ही देंगे ना जीत के लिए।
अभी तो वो फैसला करेंगे, ये हम पर मत फैसला छोड़िए, उन्हीं पर छोड़ दीजिए फैसला।
हम्म हम्म Bihar में चालीस सीटों पर चुनाव होना है Surendra Yadav जी, कितने सीटों पर आप लोग जीत दर्ज करेंगे, क्या लग रहा है, समीकरण क्या है?
दस के अंदर में वो लोग समेट जाएगा, जो हम कर दिए आज आंकड़ा, मान लीजिए दस के अंदर में हमने समेट देंगे उसको, समेट देंगे उस सबको।
हम्म दस के अंदर? अरे भाई पैंतीस के पार Bihar में होंगे।
अरे छोड़िए ना, हमने मार लेंगे उस सब, हटाइए ना, हमने जान रहे हैं इस बार वोट कहाँ है, आप भी जानते हैं, बोलिएगा नहीं चूंकि आप मीडिया लेके खड़े हैं ना,
हम्म हम्म नहीं, वोट कहाँ है बता दीजिए, जनता जान जाए, हम आप जान रहे हैं, जनता को भी बता दें Surendra Yadav.
आप जानते हैं, आप जिस कौम से आते हैं ना, वो सब बात मालूम है आप ना।
हम्म नहीं, जनता को बता दीजिए आप।
जनता तो जान ही रहा है, उसको बतावे कौन जरूरत है, वो तो जान ही रहा है।
हम्म लालू प्रसाद लालू प्रसाद यादव से भी मुलाकात हुई, आशीर्वाद लेने बाखूबी आप पहुंचे थे, क्या बातचीत हुई है?
हाँ, कुछ ना पिट्ठो के आशीर्वाद दे दिए, और कहें कि <clears throat> मैदान में जाकर उतरो।
हम्म मैदान में जाके उतरो।
हाँ, मैदान में उतरो। तो आशीर्वाद लिए जाके उनसे, राजमाता से लिए। अब अपने लीडर से लेंगे, तेजस्वी बाबू से
तेजस्वी यादव से मुलाकात करने जा रहे हैं,
लेंगे। हाँ पक्का।
चलिए, ये थे Surendra Yadav. देखिए, पिछले बार भी चुनावी मैदान में थे, बहुत कम वोटों से जीत हार का फैसला हुआ था, मगर इस बार स्पष्ट रूप से कह दिया है, आशीर्वाद मिल चुका है राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का भी गार्जियन स्वरूप आशीर्वाद बना रहता है। वहीं दावा है कि इस बार दस सीट भी एन डी ए पार नहीं हो पाएगी Bihar में। और हंसते मुस्कुराते कह रहे, जब आशीर्वाद मिल गया तो सिंबल भी मिल ही गया है, समझिए। चुनावी मैदान में जाने के लिए राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने भी कह दिया है, जाइए Jehanabad चुनावी मैदान में उतरिए और जीत कर ही आइए। देखिए, जो मुस्कुराहट है, जो कॉन्फिडेंस है, वो Surendra Yadav का दिख रहा है और स्पष्ट रूप से दावे भी कर रहे हैं कि कौन है। खैर, चुनावी मैदान में जहां एक तरफ जे डी यू के उम्मीदवार होंगे, वहीं राजद से Surendra Yadav होंगे, दावे के साथ मुस्कान भी। खैर, इस वीडियो में इतना ही। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत सब्सक्राइब कर ले। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
हमारा तेजस्वी जो है पांडव है, जीत उसी का होगा।
अच्छा,
जितना जिसको जोर लगाना है लगा ले, और बड़बोली बोलने वाले जितना नेता हैं वो आगे Jehanabad में आजमा ले।